नमस्कार साथियों, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश द्वारा हाईकोर्ट की रोक या कैबिनेट सूचना। साथियों, इसे जानेंगे इस वीडियो में। जैसे कि सरप्लस टीचरों का युक्तिकरण प्रोसेस मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग में चल रही है, इसके तहत काउंसलिंग हो चुकी है। आज काउंसलिंग होना है 28 तारीख को और आगामी समय में अन्य कैडर्स की भी जो अतिशेष हैं उनकी भी काउंसलिंग होकर के उनका युक्तिकरण किया जाएगा। उसी के तहत कैबिनेट सूचना दायर की गई है। तो क्या हाईकोर्ट की रोक है अतिशेष शिक्षकों पर या कैबिनेट सूचना है? क्या है कैबिनेट सूचना, क्या मायने रह, रहते हैं इसके, हम इसे डिटेल में जानेंगे। साथियों, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलेगा। जैसा कि साथियों यहाँ पर हम देख रहे हैं, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश गौतम नगर भोपाल द्वारा यह कैबिनेट दायर की गई है और कैबिनेट सूचना है, जिसके तहत स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा अतिशय शिक्षकों को कमी वाली शालाओं में काउंसलिंग के माध्यम से पदस्थ करने संबंधी कार्रवाई हेतु संचालनालय के पत्र क्रमांक पच्चीस सौ बासठ दिनांक तेईस आठ दो हज़ार चौबीस एवं पत्र क्रमांक पच्चीस सौ अड़सठ दिनांक पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस के निर्देश प्रसारित किए गए हैं। लोक सेवकों की कमी वाली संख्या अधिक होने से या उन्हें मनचाही पदस्थापना न मिलने के कारण प्रकरण में पदस्थ आदेश के विरुद्ध माननीय उच्च न्यायालय जबलपुर खंडपीठ इंदौर एवं ग्वालियर के समक्ष न्यायालयीन वाद दायर किए जाने की संभावना को दृष्टिगत रखते हुए शासन एवं संचालनालय की ओर से माननीय उच्च न्यायालय में कैबिनेट दायर की जा रही है। आयुक्त द्वारा अनुमोदित है, संचालक लोक शिक्षण मध्य प्रदेश द्वारा। तो साथियों, यह जो कैबिनेट दायर की गई है वह डीपीआई द्वारा, डीपीआई के संचालक द्वारा, आयुक्त द्वारा अनुमोदित होकर के यह कैबिनेट दायर की गई है और कैबिनेट सूचना है। अब कैबिनेट दायर किस प्रकार से की जाती है, तो जैसा कि अभी सरप्लस टीचरों का युक्तिकरण किया जा रहा है और इसी को दृष्टिगत रखते हुए बहुत सारे ऐसे शिक्षक हैं जो कोर्ट की शरण लेने वाले हैं। यहाँ पर हम बता देना चाह रहे हैं कि कैबिनेट अगर दायर हो जाती है गवर्नमेंट की तरफ से, जैसे कि डीपीआई की तरफ से ये कैबिनेट दायर की गई है, तो इसी के तहत जो न्यायालय है वह दोनों पक्षों की बात सुन करके डिसीजन लेगा, यानी एक पक्षीय बात पर ही डिसीजन नहीं लिया लिया जाएगा। जैसे कि डीपीआई की तरफ से भी अब कैबिनेट दायर कर दी गई है, तो जो शिक्षक कोर्ट की शरण लेंगे उसमें उनकी भी बात सुनी जाएगी, साथ में डीपीआई की भी बात सुनी जाएगी। जो उचित होगा, जो न्याय न्यायालय जो डिसीजन देगा वो दोनों पक्षों की उसमें जो अपना निर्णय बात लेकर के और दोनों को उस पर निर्णय फिर देगा। ये नहीं है कि एक पक्ष की ही बात की सुनवाई करके डिसीजन हो जाएगा। तो साथियों, ये कैबिनेट है, कैबिनेट दायर हो चुकी है और इसी क्रम में अगर देखा जाए तो अगले क्रम में अन्य कैडर्स की भी अतिशय शिक्षकों की काउंसलिंग हो रहा है। तो साथियों, इसी प्रकार की शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।